चुनावी दंगल शुरू होते ही सभी दिग्गज चुनावी मैदान में जी जान से उतर जाते हैं। सभी की कोशिश होती है कि इस चुनाव में उनका सिक्का जम जाए। नेताओं के साथ साथ कई बार उनकी पत्नियाँ भी चुनावी मैदान में उनका साथ देती हैं। लेकिन इस विधानसभा चुनाव में कई पूर्व मुख्यमंत्रियों की पत्नियाँ ही इस बार केवल अपने पतियों का साथ नहीं देंगी, बल्कि खुद भी चुनावी मैदान में अपना दम दिखाएँगी। इनमें सबसे आगे अर्जुन मुंडा की पत्नी मीरा मुंडा हैं, जो इस बार खरसावां से चुनाव लड़ सकती हैं। 2014 में इस सीट से जेएमएम के कृष्णा गगरई ने जीत हासिल की थी। इतना ही नहीं, लोकसभा 2019 में अर्जुन मुंडा को जीत दिलाने में मीरा मुंडा ने अहम भूमिका निभाई है। वहीं नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन भी संथाल के ही किसी सीट से चुनाव लड़ सकती हैं। बता दें कि लोकसभा चुनाव में कल्पना सोरेन ने हेमंत सोरेन का खूब साथ दिया था। संथाल शुरू से ही जेएमएम का गढ़ रहा है, इसलिए कल्पना सोरेन के लिए यह सुरक्षित क्षेत्र है। वहीं सूत्रों के हवाले से ऐसी खबर है कि आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो सिल्ली क्षेत्र से अपनी पत्नी को उम्मीदवार के लिए खड़ा कर सकते हैं। दूसरी ओर सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी भी अपनी पत्नी को चुनावी दंगल में उतारने की तैयारी में हैं। अपनी पत्नियों को चुनावी दंगल लड़ाने वाली बात कोई नई नहीं है। इससे पहले लोकसभा चुनाव में मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा भी चुनावी मैदान में उतरकर अपनी जीत का परचम लहरा चुकी हैं। कई नेता और पूर्व मुख्यमंत्री इस बार के चुनाव में पूरे जोश के साथ अपनी पत्नी को उतारने की जुगत में हैं। अब देखना ये होगा कि इस चुनावी दंगल में नेताओं की पत्नियाँ कितना कमाल दिखा पाती हैं।